आप भी अगर YouTube पे नए हैं, अपने चैनल पे वर्क कर रहे हैं, तो अगर आपके चैनल पे चीज़ें नहीं हो पा रही सही से, मतलब कि आप मेहनत तो कर रहे हो बट हो सकता है कि व्यूज़ नहीं आ रहे हों, सब्सक्राइबर्स नहीं आ रहे हों, तो इसके लिए आप बहुत सारी चीज़ें ट्राई करते हैं और उसमें से कुछ एक चीज़ें वर्क करती हैं, कुछ एक चीज़ें वर्क नहीं करती हैं, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में मैं एक एग्जाम्पल के साथ सारी चीज़ें लाइव आपको दिखाते हुए समझाऊंगा कि किस तरीके से हम YouTube पे वर्क करते रहते हैं और उसका फ़ायदा कहीं ना कहीं जा कर के हमें मिलता है और वो कब कैसे मिलता है, उसकी वजह क्या है और उस चीज़ को कैसे करना होता है, वो सब कुछ इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में जिस टॉपिक पे बात करने वाला हूँ वो टॉपिक ये है कि हम जो भी वीडियो बनाते हैं, जितने भी वीडियोज़ बनाते जा रहे हैं, उनमें से अगर कोई भी एक, सिर्फ एक वीडियो अगर वायरल हो जाती है, उस पर व्यूज़ लगातार आने लगते हैं, तो उस वीडियो की वजह से हमें कितना बेनिफिट मिलता है, हमारा चैनल उस वीडियो की वजह से कहां से कहां पहुंच जाता है, वो सब कुछ मैं आपको लाइव एग्जांपल दिखाने वाला हूं आज की इस वीडियो में, ठीक है। मेरे कहने का मतलब ये है कि आप जिस भी कैटेगरी में हो, जिस भी कैटेगरी में रह कर के वीडियोज़ बनाते हो, तो आपको अपनी हर वीडियो, आप जो भी वीडियो बना रहे हो, आप वीक में एक वीडियो बनाओ, हर रोज़ वीडियो बनाओ, जिस भी तरीके से आप काम करते हो यूट्यूब पे, पूरी ईमानदारी से और अच्छे तरीके से रिसर्च करके उस चीज़ के ऊपर वर्क करो, वो कहीं ना कहीं रंग लाएगी। हो सकता है कि वो चीज़ें आज ना वर्क करें, हो सकता है कि आज उस पे वर्क किया आपने, उस तरह की वीडियो अपलोड कर दिया आपने, हो सकता है कि उस पर वन वीक बाद व्यूज आए, वन मंथ बाद, वन मंथ बाद व्यूज आए, ऐसा होता है, ठीक है। वो चीज़ें मेरे साथ भी हुई हैं, वो कब क्या कैसे हुई हैं मैं अभी कंप्यूटर स्क्रीन पे सब कुछ आपको दिखाता हूँ, और वो चीज़ें क्यों हुई और उस तरह की चीज़ें आप किस तरीके से करोगे वो भी मैं वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं लेकर के चलता हूँ अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और सब कुछ आपको वहाँ पे पूरी डिटेल्स में दिखाता हूँ, ताकि आपको लगे कि मैं जो बात कर रहा हूँ वो जेन्युइन है, रियल है। तो ये देखिए, मैं अपने यूट्यूब स्टूडियो में आ गया हूँ। यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ कुकिंग, ठीक है, कुकिंग मैंने सर्च किया। अब कुकिंग सर्च करने के बाद ये मेरी बहुत सारी वीडियोज़ यहाँ पे आपको देखने को मिल रही होंगी, ठीक है। यहाँ पे शो ऑल पे मैं क्लिक करता हूँ और ये जो लास्ट वीडियो है इस पर मैं क्लिक करता हूँ, ठीक है। अब देखिए, मुझे इसी वीडियो की सारी डिटेल्स आपको दिखानी है, क्योंकि ये वीडियो जब मैंने बनाया था, बनाने के लगभग चार महीने बाद ये वीडियो रन होना शुरू हुई थी, मतलब इस पर व्यूज आने शुरू हुए थे। और उसके बाद इस पर किस तरीके के व्यूज आए हैं वो अगर आपने वीडियोज़ देखी होंगी तो पता होगा, अगर नहीं पता है तो मैं अभी यहाँ पे आपको सारी चीज़ें शो करके दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे एनालिस्टिक में आता हूँ, ठीक है, एनालिस्टिक में आता हूँ, ये ओवरव्यू है। अब यहाँ पे ये सारी चीज़ें हैं, यहाँ पे देखिए इस पर अभी करेंट व्यू है तीन लाख अंठानवे हज़ार व्यूज है, ठीक है। इस पर वॉच टाइम कितना है, चौबीस हज़ार, लगभग चौबीस हज़ार मान लीजिए कि इस पर वॉच टाइम है, ठीक है। और इस सिर्फ सिंगल वीडियो की वजह से मुझे सब्सक्राइबर्स कितने मिले हैं, साढ़े छः हज़ार, लगभग साढ़े छः हज़ार सब्सक्राइबर्स मुझे इस वीडियो के वजह से मिले हैं, ठीक है। और ये जो अर्निंग रिपोर्ट है इस वीडियो की, two hundred डॉलर्स, ठीक है, यानी कि 218 डॉलर रेवेन्यू जनरेट हो पाई है सिर्फ इस सिंगल वीडियो की वजह से। तो इस वीडियो पे मैंने क्या खास काम किया है वो मैं आगे बताऊंगा आपको, लेकिन यहाँ पे एक बात समझने वाली है कि सबसे खास बात क्या है कि एक सिंगल वीडियो आपके चैनल को कहाँ से कहाँ ले जा सकती है। देखिए इस पे व्यूज कितने आए हैं, सब्सक्राइबर्स साढ़े छः हज़ार लोगों के सब्सक्राइबर्स। जब हमारे सब्सक्राइबर्स नहीं आते हैं, जब हमारा चैनल न्यू होता है, तो एक एक सब्सक्राइबर्स की वैल्यू होती है। और एक वीडियो की वजह से मेरे चैनल पे कितने सब्सक्राइबर्स आए हैं वो भी आप देख सकते हो। यहाँ पे रीच पे मैं आता हूँ, रीच पे देखिए इस वीडियो का इंप्रेशन कितना है, 6.6 मिलियन, सिर्फ इस सिंगल वीडियो का इंप्रेशन है, ठीक है। इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट यानी कि सीटीआर थोड़ा सा कम है, 4.2% है, फिर भी व्यूज उसके हिसाब से ठीक है। इस पर अभी भी व्यूज आ रहे हैं। अब मैं ट्रैफिक सोर्स यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ट्रैफिक सोर्स यानी कि ये वीडियो किस तरीके से देखा जा रहा है यूट्यूब पे। यूट्यूब सर्च यानी कि सबसे पहले तो लोग यूट्यूब पे सर्च कर रहे हैं और मेरी वीडियो जा रही है और लोग देख रहे हैं। दूसरा ब्राउज फीचर्स, जैसे कि हम यूट्यूब ओपन करके स्क्रॉल करते हैं ना, तो उस तरीके से भी वीडियोज़ देख रहे हैं। सजेस्टेड वीडियोज़ में भी ये वीडियो जा रही है। अदर यूट्यूब फीचर्स के अकॉर्डिंग भी लोग देख रहे हैं, एक्सटर्नल व्यूज भी हैं। तो इस तरीके से मेरे वीडियोज़ को लोग देख रहे हैं। कौन-कौन से कीवर्ड पे ये वीडियो सर्च हो रही है, तो how to grow cooking channel from zero subscribers, ठीक है, यूट्यूब कुकिंग वीडियोज़ मोबाइल से कैसे बनाएं, ये सारे कीवर्ड्स हैं यहाँ पे शो हो रहे हैं। इस कीवर्ड्स पे मेरा, मेरा ये वीडियो रैंक कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे इंगेजमेंट पे मैं आता हूँ तो यहाँ पे देखिए वॉच टाइम जो है वो यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा, उससे रिलेटेड सारी डिटेल्स हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ऑडियंस की बात करें हम तो ऑडियंस भी देखिए किस तरीके से नए व्यूअर आए हैं गए हैं, मतलब ग्राफ ऊपर नीचे गया है, लेकिन इस पे व्यूज जो है वो कंटिन्यू आते जा रहा है और अभी भी इस वीडियो पे व्यूज आते हैं, ठीक है। और जो टॉप जियोग्राफीज है वो कहाँ कहाँ से, मतलब इंडिया से भी व्यूज हैं, पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, यूनाइटेड अरब अमीरात से, यूनाइटेड स्टेट्स से, सारे जगहों से व्यूज हैं इस वीडियो पे। और जो रेवेन्यू की बात थी तो रेवेन्यू मैंने अभी तक आपको दिखाया सब कुछ कैसा है कैसा नहीं है वो सारी चीज़ें। तो कहने का मतलब है कि इस वीडियो का पूरा ओवरव्यू मैंने इसलिए अभी आपको दिखाया है क्योंकि इस वीडियो को मैंने पूरी तरीके से रिसर्च करके बनाया था। रिसर्च इसलिए किया था ताकि मैं अपनी वीडियो को अच्छा से अच्छा बना सकूं, बेहतर से बेहतर बना सकूं। और मैं आपको बता रहा हूं कि मैंने जो कोशिश की वो कोशिश काम आई है, मतलब कि इस वीडियो पे रिस्पॉन्स अच्छा मिला जैसा जैसी मेरी एक्सपेक्टेशंस थी। हाँ, बट टाइम थोड़ा सा लगा, बट व्यूज आए और इस वीडियो की वजह से मुझे साढ़े छः हज़ार सब्सक्राइबर्स मिले। तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है और आपके लिए भी बहुत बड़ी बात हो सकती है अगर आपका कोई सिंगल वीडियो इतने व्यूज ला करके आपको दे। तो अभी आपने मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे सारी चीज़ें, सारी डिटेल्स देख ली कि किस तरीके से सब्सक्राइबर्स आए, कैसे उस पर व्यूज आए, अभी भी उस पर व्यूज आ रहे हैं उस वीडियो के ऊपर, वो सब कुछ आपने देख लिया।
अब बात करते हैं कि ये चीज़ें हुई कैसे, ठीक है। तो मैं बता रहा हूँ कि मैंने जब ये वीडियो बनाई थी, जब ये टॉपिक मेरे माइंड में आया था कि इस टॉपिक पे चलो वीडियो बनाते हैं, तो मैंने सबसे पहले क्या किया, इस बात को समझिएगा ध्यान से और इस चीज़ को आप भी नेक्स्ट टाइम से फॉलो कीजिएगा। तो मैंने सबसे पहले किया क्या कि कॉपी पेन रखा अपने पास, ठीक है। ये चीज़ें मैं करता हूँ, पॉसिबल हो तो आप भी ट्राई कीजिएगा। मैंने कॉपी पेन रखा, उसके बाद उस टॉपिक को मैंने सर्च किया यूट्यूब पे, उस टॉपिक से रिलेटेड जो भी वीडियो मैंने मुझे बनानी थी मैंने सर्च किया और सर्च करने के बाद जो भी वीडियो फर्स्ट सेकंड थर्ड जो भी आई, मैंने पाँच दस वीडियोज़ को देखा, देख करके उन्हें समझा, समझ करके मुझे लगा कि इसमें ये चीज़ें ठीक हैं, ये चीज़ें कमी है, तो उसको मैंने लिखा, कॉपी पे अपने लिख लिया कि हाँ मुझे ये चीज़ें अपने वीडियोज़ में ऐड करनी है, इसमें वो चीज़ रह गई है, वो चीज़ मुझे लगता है कि इस चीज़ में हम इस वीडियो के अंदर ऐड कर सकते हैं, उसको मैंने वहाँ पर लिख लिया, ठीक है। ये चीज़ें हो गई। अब बहुत सारी वीडियोज़ ऐसी भी हो सकती हैं कि जिस टॉपिक पे आप रिसर्च कर रहे हो उस टॉपिक से रिलेटेड वीडियोज़ ऐसी हो, हो सकती हैं कि वो बहुत अच्छी हो, लेकिन यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है कि वो वीडियो बहुत ही ज़्यादा टेढ़ी होती है। टेढ़ी कहने का मतलब लोगों को चीज़ें तो समझ में आती हैं लेकिन आधी चीज़ें समझ में आती हैं, आधी उनके माइंड से ऊपर चला जाता है कि उस वीडियो में बताया क्या गया। तो यहाँ पे करना क्या है, चीज़ों को आसान करना है। आप उस चीज़ को कितनी आसान भाषा में कितनी आसानी से डिलीवर कर सकते हो, अगर ये चीज़ें आप सीख जाते हो तो आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि लोगों को आसान भाषा में एकदम से सिंपल लैंग्वेज में जो चीज़ें बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आती हैं वो ऐसे हाई लेवल की चीज़ों में समझ में नहीं आती। आपके साथ भी ये चीज़ें होती होंगी, क्योंकि आसान भाषा में किसी भी चीज़ को अगर हम एक छोटे बच्चे को भी समझाते हैं वो समझ जाते हैं। और ख़ास करके यूट्यूब पर जो लोग वर्क करते हैं तो जब नए आते हैं तो बहुत सारी चीज़ें अचानक से उन्हें समझ में नहीं आती हैं, लेकिन वही चीज़ें उन्हें आसान भाषा में बताया जाए तो वो सारी चीज़ें सीख जाते हैं। तो मेरे कहने का मतलब यही है कि आप किसी भी टॉपिक के ऊपर वीडियो बना रहे हो, सबसे पहला काम क्या करना है, रिसर्च करना है। तो वीडियो के लिए हमें रिसर्च करना है तो हमें कहाँ जाना है, यूट्यूब पे। आपके माइंड में जो भी टॉपिक आया उस टॉपिक को यूट्यूब पे लिख करके सर्च किया। सर्च करने के बाद जो भी वीडियोज आए उन्हें आप देखें, देखना पड़ेगा ही, जब तक उन वीडियोज़ को देखोगे नहीं तब तक समझ में नहीं आएगा कि इस वीडियो में क्या खास है कि ये नंबर वन पे आ रहा है और इसमें क्या कमी है जो मैं ऐड कर सकता हूँ उस वीडियो के अंदर। ये चीज़ें आपको समझनी होंगी और दोनों चीज़ों को आप क्या करेंगे, नोट कर लेंगे, ठीक है। और एक चीज़ और करेंगे कि सेम टॉपिक के वीडियो को और किन किन कीवर्ड से लोग सर्च कर सकते हैं। जैसे कि आप किसी भी टॉपिक की वीडियो को सर्च करते हो यूट्यूब पे तो ऑटोमेटिक कीवर्ड सजेशंस आने लगते हैं, तो उनमें से देखिए, उन पर भी क्लिक कीजिए और उस पर क्लिक करोगे तो आप देखिए कौन कौन से वीडियोज़ आ रहे हैं। उन वीडियोज़ को मतलब सब सब देखना पॉसिबल नहीं है, मैं समझ सकता हूँ, लेकिन दो तीन वीडियोज़ यानी कि जो फर्स्ट में रैंक कर रहे हैं उन वीडियोज़ को आप देखिए करके समझिए कि इसमें क्या डिटेल्स बताई गई हैं, क्या चीज़ें बेहतरीन हैं, वो चीज़ें समझिए, उनको नोट डाउन कीजिए। चीज़ों को सीखना और इस तरह की चीज़ें करना कोई बुरी बात नहीं है, क्योंकि इस तरीके से सीखते सीखते ही हम अपने चैनल को आगे ले जा सकते हैं। तो ये चीज़ें कीजिए।
अब जब ये चीज़ें आप करोगे, लिख लोगे, उसके बाद अपने माइंड में आपको ये सोचना है कि इस चीज़ को मैं और कितनी आसानी से लोगों के सामने पेश कर सकता हूँ, ठीक है। जो आपका लैंग्वेज है, जिस तरीके से आपका बताने का तरीका है, जिस तरीके से आप एक्सप्लेन करते हो, उस चीज़ को फॉलो करते हुए ही ये चीज़ें आपको करनी है और जितनी आसानी से हो सके उतनी आसानी से लोगों को बताइए। और मान लीजिए कि आपने सारी चीज़ें कर ली, मतलब वीडियो बना लिया, एकदम अच्छे से वीडियो बनाई आपने, सब कुछ किया, वीडियो अच्छी से बन गई। अब एक और मेहनत आपको करनी है, वो आपको उस वीडियो के थंबनेल पे करनी है। यानी कि जो वीडियो आपने इतना रिसर्च करके, इतना कुछ करके बनाया, तो उसके लिए थंबनेल भी हमें बेहतरीन बनाना ही होगा। जिस तरीके से भी आपको आता है उस तरीके से उस थंबनेल को बनाओ, और अगर नहीं आता है तो सीखो, क्योंकि सीखना ही पड़ेगा। वर्क करना है, अगर अपने चैनल को आगे ले जाना है तो सीखना ही पड़ेगा, यहाँ पे दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। चीज़ों को सीखो, कितना बेहतर कर सकते हो आप उसको और बेहतर बनाओ। मेरे कहने का मतलब यही है कि जितना मेहनत आपने उस वीडियो पे किया है उतना मेहनत उस थंबनेल पे भी करना ही होगा, क्योंकि मेरी जो वीडियो थी उसके थंबनेल पे, उसका थंबनेल भी आपने देखा होगा, उसका थंबनेल देख करके भी बहुत सारे लोग क्लिक करते हैं। तो ये दोनों चीज़ें आपको करनी है। करने के बाद वीडियो अपलोड कर देना है अपने चैनल पे, उसका टाइटल टैग वो सब कुछ किस तरीके से करना है, मैंने इस टॉपिक पे वीडियो बनाई हुई है, आपको आइडिया भी होगा। अगर नहीं है तो उन सारी वीडियोज़ की मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उन वीडियोज़ को देख लीजिएगा, ठीक है। इस तरीके से करने के बाद ये सारी चीज़ें आप करो, ठीक है। चीज़ें कर ली आपने, वीडियो अपलोड कर दिया। अब थोड़ा सा पेशेंस रखना है, ऐसा नहीं है कि आज वीडियो अपलोड की आपने तो आज ही व्यूज आ जाएंगे, ज़रूरी नहीं है, एक महीने का भी टाइम लग सकता है। मैंने जो वीडियो अपलोड की थी तो उस पर तीन चार महीने के बाद व्यूज आने शुरू हुए थे और कंटिन्यू व्यूज आए उस पर, और उसका फ़ायदा मुझे बहुत ज़्यादा मिला, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें हो सकती हैं। तो जो भी बातें अभी तक मैंने इस वीडियो में आपको बताई हैं उन चीज़ों को फॉलो कीजिएगा नेक्स्ट टाइम से, और एक बार एक दो बार इन चीज़ों को ट्राई कीजिए, ठीक है। मैं, मैं जो कह रहा हूँ बातों को समझिए और इन चीज़ों को एक बार ट्राई कीजिए आप। इस तरीके से जो भी प्रोसेस मैंने बताया इस तरीके से वीडियो अपलोड कीजिए और देखिए कि क्या रिस्पांस आता है आपके चैनल पे। और इस वीडियो में मैंने अभी तक जो भी चीज़ें बताई हैं, अगर कोई बात आपको समझ में नहीं आई हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं इसी तरीके किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Thanks for watching.